So guys welcome back to आपका अपना चैनल SHAPERS EDUCATION। मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर, आपका बड़ा भाई CA Mohit Taparia और हमने अपने अभी अभी स्टार्ट की है अकाउंट्स के पार्ट टू के फर्स्ट चैप्टर के Share Captial की रीस्टार्ट सीरीज में रिवीजन। अब हमें ये पता है कि ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये चैप्टर काफी बड़ा भी है, तो इसलिए हमने क्या किया है, इस चैप्टर को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया है। ये इस चैप्टर का दूसरा वीडियो है। अगर आपने अभी तक पहला वाला वीडियो नहीं देखा तो भैया पहले वाले पे पहले जाओ, पहले वो जाके पढ़ो, उसके बाद में यहाँ आओ, ज्यादा समझ में आएगा। बट अगर आपको लग रहा है कि आपको बेसिक आता है तो आज मेरे साथ यहीं से चालू कर दो। यहाँ आज हम डिस्कस करने वाले हैं दो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है calls in arrears and calls in advance. ये specific video Share Captial chapter का है। ट्वेल्थ commerce के सीए वाले कोई भी बच्चे जिनको ये टॉपिक समझना है, ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो के अंदर फिलहाल मैं आपको पहले कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, बाद में एक आधा सम भी गिनाऊंगा, जिससे आपको इस टॉपिक को लेके बहुत ज्यादा कंफर्ट आ जाए। सो, आज का मेरा वीडियो, ये वीडियो ये चैप्टर को खत्म नहीं करेगा। मैंने जैसे कि कहा था ये चैप्टर बड़ा है, आपको समय देना पड़ेगा। इसके बाद में और वीडियोस आएंगे जो इस चैप्टर को कंटिन्यू करने वाला है। तो चलिए आज हम लोग आते हैं हमारे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है calls in arrears and calls in advance. तो आज का हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कॉल्स इन अरियर्स और दूसरा टॉपिक है कॉल्स इन एडवांस। वैसे ये दो टॉपिक अलग-अलग टॉपिक है, आपके बुक्स में ये दोनों टॉपिक अलग-अलग तरीके से दिए गए हैं, दो अलग-अलग सम इसके नीचे दिए गए हैं, बट मैं इन टॉपिक को सामने साथ-साथ में पढ़ाना, साथ-साथ में समझाना सही समझता हूं। आप एक बार ऑब्जर्व कीजिएगा कि कैसा लग रहा है आपको। तो चलिए let us suppose कि मैंने फर्स्ट कॉल मंगवाया। जब मैं फर्स्ट कॉल मंगवा तो मेरी एंट्री क्या होती है, मैं करता हूं share first call account debit to share capital, बराबर है। सपोज मैंने फर्स्ट कॉल में मंगवाए सौ रुपए, राइट। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा कि शेयर फर्स्ट कॉल के लिए आप सारे लोग मेरे डेटर हो। क्यों डेटर हो? क्योंकि मैं आपसे फर्स्ट कॉल मांगता हूं और मैं आपको पहले से कैपिटल में हिस्सा दे चुका हूं। तो मैंने एंट्री कर दी share first call account debit to share capital. ये मेरी पहली एंट्री हो गई। ओके, अब यहां पे दो बातें हो सकती है। पहली बात तो ये कि कुछ लोगों ने पैसा नहीं दिया, यानी कि वो है अरियर्स। दूसरी बात है ये, कुछ लोगों ने पैसे ज्यादा दे दिए, यानी कि वो हो गए एडवांस।
राइट। होता है कभी कभार कुछ लोग पैसा नहीं पहुंचाते समय पे, उन्हें कहा जाता है कॉल्स इन अरियर्स। और कुछ लोग क्या करते हैं, भैया क्या हर बार पैसे मांगते रहे तो रो ना, अगले बार अगला इंस्टॉलमेंट भी साथ में रखो, दैट इज एडवांस। अब इफेक्ट कैसे देना है यहां ध्यान दो। सपोज करते हैं एक बंदे ने हमें पैसा नहीं दिया, तो हम एंट्री करेंगे बैंक से हमको पैसा मिला तो बैंक अकाउंट के अंदर हमको आए 90 रुपीज, जबकि फर्स्ट कॉल हमेशा पूरे से क्लोज होगा, तो शेयर फर्स्ट कॉल क्लोज हो गया पूरा 100 से। सो यहां पे डेबिट में 10 रुपए का डिफरेंस आ गया, उसे कहा जाता है कॉल्स इन अरियर्स। क्या बोलेंगे बच्चा लोग उसे? कॉल्स इन अरियर्स। जब पैसा नहीं मिला या कम मिला तो सामने वाला बंदा उतनी अमाउंट के लिए मेरा डेटर बन जाता है, तो ये हो गया डेबिट कॉल्स इन अरियर्स 10 रुपए से। दूसरी सिचुएशन, लेट अस सपोज हमें एक बंदे ने बैंक से जब पैसा भेजने की बारी आई, हमें टोटल पैसा मिल गया 120 रुपीज। कितना मिल गया बच्चा लोग? 120 रुपए। बट जैसे कि मैंने आपको कहा था, फर्स्ट कॉल हमेशा पूरी अमाउंट से क्लोज होता है, तो to share first call, first call तो अपनी एज इट इज 100 रुपए से क्लोज होगा। अब आपको यहां पे क्रेडिट में 20 रुपए ज्यादा आ गया, डिफरेंस आ गया, उसे कहा जाता है कॉल्स इन एडवांस। यानी कि एक बंदे ने आपको फर्स्ट कॉल के अंदर एडवांस के 20 रुपए एक्स्ट्रा दे दिए, यानी कि फाइनल कॉल के या सेकेंड कॉल के पैसे एक्स्ट्रा भेज दिए। तो जो लोग एक्स्ट्रा देते हैं वो क्रेडिटर होते हैं, यानी कि क्रेडिट होंगे। जो लोग कम देते हैं वो डेटर होते हैं, यानी कि डेबिट होंगे। दिस इज द टॉपिक जिसे कहा जाता है calls in arrears and calls in advance. बड़ा ही सिंपल सा है, बड़ा ही इजी सा है। क्या था इसके अंदर कि अगर कोई आदमी आपको कम पैसा दे रहा है तो उसे कहा जाएगा अरियर्स, और कोई आपको ज्यादा पैसे दे रहा है उसे कहा जाएगा एडवांस। कभी कभार एक क्वेश्चन में ये दोनों के दोनों पॉइंट मिलके आ सकते हैं, तो आपका काम रहेगा आप उस क्वेश्चन को थोड़ा अच्छे से पढ़े, अच्छे से समझे और बाद में सॉल्व करना स्टार्ट करें। मैं वादा करता हूं थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद में ये टॉपिक में कुछ भी जोर पड़ने वाला नहीं है। जैसे कि मैंने आपको वादा किया था, पहले मैं आपको सिखाऊंगा कॉन्सेप्ट जो कि ये रहा, फिर मैं आपको करवाऊंगा सम। तो चलिए एक क्वेश्चन लेके रखते हैं। मैंने पहले से ही एक को कहा कि मैंने आपके लिए एक सम ढूंढ के रखा है, इसमें मैंने थोड़े से चेंजेस किए सम में, तो आप ध्यान दे लीजिएगा। मैंने क्या किया है, इस सम में एक स्टेटमेंट काट दिया है जिससे कि ये सम थोड़ा सा टफ हो जाए, थोड़ा सा भारी हो जाए। इसलिए मैंने इसमें क्या किया, अरियर्स और एडवांस दोनों घुसा दिया कि ज्यादा अच्छे से समझ में आए और थोड़ा लगे कि लेवल का क्वेश्चन कर रहे हैं अपने। तो क्वेश्चन ये वैसे तो कहने के लिए आपका इलस्ट्रेशन नंबर 6 है टेक्स्ट बुक का, बट मैंने इसमें कुछ चेंजेस किए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। मैं क्वेश्चन आपके लिए पढ़ूंगा और नीचे उस क्वेश्चन को किस तरीके से एक झटके में शॉर्टकट में पढ़ के लिखना है वो सिखाऊंगा। तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, Paresh company limited of Palanpur issue 2 lakh shares. भैया हमारी कंपनी ने कितने शेयर इश्यू किए? 2 लाख शेयर्स। अरे यार ये वाला कलर मेरे को पसंद कम आता है, इसको कर देते हैं येलो व्हाइट, चलो। सो, हमारी कंपनी ने शेयर इशू किए हैं दो लाख और हमारी कंपनी ने शेयर इशू किए हैं दस रुपए का एक शेयर है। मजे की बात यह है कि कंपनी ने पैसे मंगवाए तीन इंस्टॉलमेंट में, एप्लीकेशन पे मंगवाया साढ़े तीन, अलॉटमेंट पे मंगवाया चार और फाइनल कॉल पे मंगवाया ढाई रुपए। कंपनी को टोटल एप्लीकेशन मिला है दो लाख तीस हजार शेयर्स के ऊपर, and of which application thirty thousand were rejected. हमने तीस हजार वालों को रिजेक्ट कर दिया, मतलब जो थर्टी थाउजेंड हमको एक्स्ट्रा पैसा मिला था उसको हमने रिजेक्ट करके उसको ये पैसा बैंक से हमने रिफंड कर दिया है। ठीक है भैया, यानी कि कहानी तो दो लाख पे आके रह गई। हमें दो लाख तीस हजार शेयर पे पैसा मिला था, तीस हजार वालों को हमने रिफंड कर दिया और हमने दो लाख शेयर्स वालों को पूरे शेयर्स दे दिए। अब अच्छा क्वेश्चन चालू होगा। पहली कहानी चालू हो रही है नितिन की। अभी तक मैंने क्वेश्चन में कोई चेंज नहीं किया, जो बुक का वही है भैया। नितिन ने ढाई हजार शेयर अप्लाई किए थे, ठीक है, और हमने उसको ढाई हजार शेयर अलॉट भी कर दिए थे। नितिन ने क्या किया, उसने एप्लीकेशन पे ही अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल तीनों का पैसा दे दिया। मतलब उसने अलॉटमेंट पे कुछ नहीं भरा, फाइनल कॉल पे कुछ नहीं भरा, उसने एप्लीकेशन पे आपको पूरे दस रुपए पकड़ा दिए। बोले भैया बार बार फोन मत किया करो यार पैसे मांगने के लिए, पकड़ो पूरे पैसे। तो उसने आपको पूरे के पूरे पैसे कब दे दिए, पूरे के पूरे पैसे उसने आपको दे दिए एप्लीकेशन के साथ। तो मैंने application, allotment, first and final call तीनों साथ में हो गए। अब इसके आगे मैंने क्वेश्चन में चेंज किया, ध्यान देना, पीयूष की कहानी के अंदर कुछ बदलाव हम कर रहे हैं इस क्वेश्चन को थोड़ा टेस्टी बनाने के लिए। तो Piyush who was allotted fifteen hundred shares, अब यहाँ पे मैंने चेंज ये कर दिया, had not paid his first and final call कर दिया मैंने। मतलब पीयूष ने एप्लीकेशन भरा है, अलॉटमेंट भरा है, फर्स्ट और फाइनल कॉल नहीं भरा है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे अरियर्स भी आ गया और वहां एडवांस भी आ गया। तो मैंने इस क्वेश्चन में कल इतना ही किया है चेंज कि fifteen hundred shares had not paid, paid की जगह not paid कर दिया, लास्ट स्टेटमेंट काट दिया। हमारा क्वेश्चन अब कुछ नया हो गया है, कुछ मजा आएगी इस क्वेश्चन के अंदर। तो पहले वापस से सवाल समझेंगे। सवाल कुछ इस प्रकार था, हमारी कंपनी के पास दो लाख शेयर थे, एक शेयर दस रुपए का था, कंपनी ने तीन इंस्टॉलमेंट में पैसे मंगवाए, पैसा मिला दो लाख तीस हजार शेयर के ऊपर, तीस हजार वालों को हमने टाटा बाय बाय कर दिया, दो लाख शेयर वालों को पूरे शेयर्स पकड़ा दिए। फिर कहानी आती है दो लोगों की, पहली कहानी है नितिन की, दूसरी कहानी है पीयूष की। नितिन ने क्या किया, नितिन ने एप्लीकेशन, अलॉटमेंट और फाइनल कॉल तीनों एक साथ में चिपका दिए। और पीयूष ने क्या किया, उसने एप्लीकेशन भरा, अलॉटमेंट भरा, फाइनल कॉल नहीं भरा, तो इसने एडवांस में दे दिए, ये कॉल्स इन एडवांस है, ये है कॉल्स इन अरियर्स। अब मैं आपके लिए पूरा का पूरा क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूं और मैं चाहूंगा आप लोग यहाँ पे ध्यान दें।
चलिए, पहली एंट्री आती है, हमको बैंक से पैसा मिल रहा है, इसलिए ध्यान देते रहना यहाँ पे आप लोग। हमको बैंक से पैसा मिल रहा है तो हमारी एंट्री होगी बैंक से पैसा आया तो bank account debit to share application. मुझे बैंक से पैसा मिला शेयर एप्लीकेशन के लिए। मुझे कितने शेयर्स पे पैसा मिला? तो मुझे मिला दो लाख तीस हजार शेयर्स के ऊपर। कितने रुपए मिले भैया मुझे दो लाख तीस हजार शेयर के ऊपर? साढ़े तीन रुपए मिल गए मुझे दो लाख तीस हजार शेयर के ऊपर। दो लाख तीस हजार शेयर के ऊपर साढ़े तीन रुपए हमको मिले हैं। अब सेकेंड एंट्री पे ध्यान देना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब हम क्या करेंगे, हम शेयर एप्लीकेशन को पूरे से क्लोज करेंगे। हम शेयर एप्लीकेशन को क्लोज करने वाले हैं पूरी अमाउंट से, यानी कि दो लाख तीस हजार के ऊपर साढ़े तीन रुपए। ठीक है, हमने शेयर एप्लीकेशन को पूरी अमाउंट से क्लोज कर दिया। पर कैपिटल में कितना जाएगा? तो शेयर कैपिटल में जाने वाला है जितने हमारे पास शेयर्स थे, यानी कि शेयर कैपिटल में जाएगा दो लाख शेयर्स के ऊपर तीन रुपए। ठीक है, अब थोड़ी सी आपको यहाँ पे जानकारी देता हूं कि हमने यहाँ पे अभी तक सिर्फ बेसिक एंट्री की है, इसमें एक कमी है, मैं बताऊंगा क्या कमी है, इसलिए मैंने टोटल बाहर लिखा नहीं है अभी तक। इसमें एक कमी है, एक प्रॉब्लम है, इसलिए ध्यान देते रहना। तो अभी तक क्या हुआ, दो लाख तीस हजार शेयर के ऊपर साढ़े तीन मिले, बराबर है भैया, इतना करेक्ट है। दो लाख तीस हजार पे साढ़े तीन में से दो लाख को तीन रुपए तो हमने दे दिए, दो लाख पे साढ़े तीन रुपए तो हमने कैपिटल वालों को दे दिए। अब क्या होगा, मजे की बात सुनना। अब मजे की बात कुछ इस तरीके से, जो एक्स्ट्रा पैसा था उसको हमने बैंक से रिफंड कर दिया। तो हमने तीस हजार वालों को साढ़े तीन रुपए बैंक से वापस से लौटा दिए। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा अच्छे से लिख देता हूं, साढ़े तीन, ओके। तो इसके साथ हमारा ये तो एडजस्टमेंट हो गया कि हमें दो तीस पे मिले थे साढ़े तीन, हमने दो तीस पे साढ़े तीन में से दो लाख को कैपिटल में दिया, तीस हजार को बैंक से रिफंड कर दिया। बट अभी एक कहानी बाकी है, कोई बताएगा क्या कहानी बाकी है? तो वो कहानी है बाकी नितिन की। क्यों नितिन की कहानी बाकी है? क्योंकि नितिन ऐसा बंदा था जिसने पहले ही कॉल में ढाई हजार शेयर के ऊपर आगे वाले दोनों पैसे यानी कि साढ़े छह रुपए भी एक्स्ट्रा दे दिए। मतलब हमको बैंक से ढाई हजार शेयर के ऊपर साढ़े तीन छह रुपए उसने एक्स्ट्रा दे दिए थे, राइट। मतलब नितिन ने क्या किया था, दो तीस में ढाई तो नितिन था ही, अंदर इंक्लूडेड था, उसने साढ़े तीन तो भरे ही भरे थे। उसने क्या किया, उसने अपने ढाई हजार शेयर पे फर्स्ट कॉल भी आपको पहले ही बैंक में दे दिया और फाइनल कॉल भी दे दिया। मतलब बैंक से आपको इतना पैसा एक्स्ट्रा मिला है ढाई हजार शेयर के ऊपर साढ़े छह रुपए। तो जब यहाँ पे एप्लीकेशन इतना आएगा तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन में भी ढाई हजार पे साढ़े छह एक्स्ट्रा क्लोज करने पड़ेंगे। और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पैसा मिला है उसको हम बोलते हैं कॉल्स इन एडवांस। हमको कितना मिला कॉल्स इन एडवांस, ढाई हजार शेयर के ऊपर सिक्स पॉइंट फाइव रुपीज हमें एडवांस मिल गया।
आप चाहो तो अलॉटमेंट के चार रुपए और ढाई रुपए फाइनल कॉल के अलग अलग लिख सकते हो। देखो गुजरात बोर्ड में क्या करते हैं वो लोग, अलॉटमेंट में कॉल्स इन एडवांस नहीं लिखते हैं, वो भी चलेगा। सीबीएसई वाले लिख देते हैं, वो भी चलेगा। तो हम एक काम करते हैं, गुजरात बोर्ड का तरीका अपनाते हैं, हम कॉल्स इन एडवांस में ढाई रुपए ही लिखते हैं, ठीक है। और जो बाकी एक्स्ट्रा है उसको हम लिख देते हैं शेयर अलॉटमेंट के अंदर। तो हमने क्या किया, ढाई हजार के ऊपर चार रुपए जो अलॉटमेंट के थे वो अलॉटमेंट पे लिख दिए, और जो फाइनल कॉल के हमको ढाई एक्स्ट्रा मिल गए उसको हमने फाइनल कॉल पे टिका दिया। समझे बात को? ये सबसे शानदार एंट्री है, ध्यान देना। यहाँ पे मैं क्यों बोलता था ब्रैकेट्स इंपॉर्टेंट है, ब्रैकेट्स जान है आपके लिए। कैलकुलेशन तो आपका कैलकुलेटर ऐसे ऐसे कर देगा, बट सोचना तो आपको पड़ेगा, इसलिए फिर से ध्यान देना। क्या हुआ, हमें बैंक से मिल रहे हैं दो लाख तीस हजार शेयर के ऊपर साढ़े तीन रुपए, वो तो मिल ही रहे हैं। प्लस क्या हुआ, नितिन ने अपने ढाई हजार शेयर के ऊपर आगे के दो कॉल हमको एक्स्ट्रा दे दिए, मतलब चार और ढाई मिला के साढ़े छह रुपए नितिन ने हमको एक्स्ट्रा दे दिए। अब वो साढ़े छह यहाँ पे भी क्लोज हुआ, जिसमें से चार रुपए चला गया शेयर अलॉटमेंट में और ढाई रुपए चला गया फाइनल कॉल के एडवांस के अंदर। समझे बात को? चलिए, इसके साथ आपका पहला काम तमाम हुआ। अब सेकेंड एंट्री, इंपॉर्टेंट एंट्री। अब आप मंगवाने वाले हो अलॉटमेंट के पैसे, तो आप एंट्री करोगे शेयर अलॉटमेंट के लिए। आप लोग सब मेरे डेटर हो, यानी कि मैं आपसे दो लाख शेयर के ऊपर चार रुपए मांगती हूं। और क्यों मांगते हो? क्योंकि पहले से मैं आपको शेयर कैपिटल के अंदर हिस्सा दे रही हूं, यानी कि दो लाख पे चार, यानी कि आठ लाख, आठ लाख का मैंने आपको पहले से शेयर कैपिटल में हिस्सा दे दिया है। अब मजे की बात क्या होगी, जब बैंक से पैसा मिलने की बारी आएगी, हमें मिलना चाहिए था दो लाख के ऊपर चार रुपए, जबकि एक बंदा है जिसके पास ढाई हजार शेयर थे, वो हमें ऑलरेडी अलॉटमेंट दे चुका है, तो दो लाख शेयर पे हमको अलॉटमेंट नहीं मिलेंगे। दो लाख में से ढाई हजार माइनस करो, यानी कि हमको बैंक से one lakh ninety seven thousand five hundred shares के ऊपर ही चार रुपए मिलेंगे, और टू शेयर अलॉटमेंट भी हमारा उतने से ही बंद होने वाला है, यानी कि one lakh ninety seven thousand five hundred shares के ऊपर फोर रुपीज। आप वापस से समझो, क्यों भैया ढाई हजार कम क्यों हो गए? हमने मंगवाए थे दो लाख शेयर के ऊपर पैसे, बट ढाई हजार शेयर के ऊपर नितिन ऑलरेडी एडवांस में दे चुका है, वो माइनस कर दो, मतलब one ninety seven five hundred shares के ऊपर ही हमें अलॉटमेंट मिलने वाला है। तो ये वर्किंग ध्यान से समझ लेना, इजी है, कुछ टफ नहीं है, बट समझना तो आपको पड़ेगा, वो आपका कर्तव्य है, वो आपको समझना ही पड़ेगा। नेक्स्ट वन, फिफ्थ वन इंपॉर्टेंट वन, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, हम मंगवाने वाले हैं share final call, first and final call हम मंगवाने वाले हैं। कितने रुपए मंगवाने वाले हैं? हम मंगवाने वाले हैं दो लाख शेयर के ऊपर ढाई रुपए, बराबर है। और सामने आ जाएगा Share Captial, सामने आ गया Share Captial सेम अमाउंट से दो लाख के ऊपर ढाई रुपए यानी कि पांच लाख रुपए। अब मजे की बात सुनना, ध्यान देना, जब बैंक से पैसा मिलने की बारी आएगी तो क्या होगा, ध्यान से सुनना, सुनना ध्यान से। हमें मिलने वाला था दो लाख शेयर के ऊपर ढाई रुपए, यानी कि हमें चाहिए थे पांच लाख रुपए। अब यहाँ पे दो बातें हैं, एक बंदा पंद्रह सौ शेयर पे पैसा नहीं दे रहा है और एक बंदा ढाई हजार शेयर पे पैसा एडवांस दे चुका है। एक दे चुका है, एक दे नहीं रहा है। कुल मिला के हमें चार हजार शेयर के ऊपर बैंक से पैसा नहीं आ रहा है। मतलब हमने मंगवाए थे दो लाख शेयर के ऊपर ढाई रुपए, जबकि बैंक से हमको मिला one lakh ninety six thousand share के ऊपर टू पॉइंट फाइव रुपीज ओनली। क्यों भैया? क्योंकि कुछ लोगों ने पैसा नहीं दिया, उनको बोलेंगे कॉल्स इन अरियर्स। ऐसे कितने लोग हैं भैया? खाली पीयूष भाई है, पंद्रह सौ शेयर के ऊपर ढाई रुपए हमको नहीं मिले। और एक भाई ने पैसे एडवांस दे दिए थे, तो उसका एडवांस यहाँ आज क्लोज कर दिया जाएगा। तो उसका एडवांस यहाँ क्लोज कर दो, यानी कि ढाई हजार शेयर के ऊपर ढाई रुपए का एडवांस हमें आ चुका था। और हमारा share first and final call पूरी अमाउंट से क्लोज हो जाएगा, यानी कि दो लाख शेयर के ऊपर टू पॉइंट फाइव रुपीज। बहुत मजेदार एंट्री है, ध्यान देना, फिर से समझना क्या किया मैंने। हमें मिलने वाले थे टोटल दो लाख शेयर के ऊपर पैसे, पर इस बंदे के पास पंद्रह सौ शेयर थे, इसने पैसे नहीं दिए। तो भैया पहले तो माइनस कर दो पंद्रह सौ, पंद्रह सौ शेयर वाला पैसे नहीं दे रहा है, तो क्यों नहीं दे रहा है? क्योंकि वो हो गया कॉल्स इन अरियर्स, अरियर्स होते हैं डेबिट। दूसरा, ये बंदा है जिसके पास ढाई हजार शेयर है, वो ऑलरेडी हमें एडवांस में दे चुका है, इन शॉर्ट वो भी पैसे नहीं दे रहा है, तो ढाई हजार को भी माइनस कर दो, यानी हमें पैसे मिले सिर्फ one lakh ninety six thousand share के ऊपर। तो बैंक से मिल गए वन नाइन्टी सिक्स, जो नहीं दे रहा है वो अरियर्स, और जो एक्स्ट्रा दे चुका है वो एडवांस। लॉजिक सुनना, पहले ये एडवांस हमारे लिए क्रेडिटर थे क्योंकि इन लोगों ने हमें एक्स्ट्रा पैसे दिए थे। आज ये एडवांस क्लोज हो गया, मतलब डेबिट हो गया, मतलब अब आप हमारे लिए क्रेडिटर नहीं हो क्योंकि आपने अपना हिसाब सेटल कर दिया, तो वो एडवांस आज बंद हो गया। तो एडवांस हमारी बुक के बाहर चला गया और फर्स्ट कॉल जितने से खुला था, फर्स्ट कॉल एग्जैक्टली उतने से ही वापस से बंद हो गया।
सोचो, एक छोटा सा चेंज करके मैंने क्वेश्चन को कितना टेस्टी बना दिया है ना। तो आपको यही ध्यान रखना है कि अगर आपको कॉन्सेप्ट आता है तो सब कुछ आता है। अच्छा लगा क्वेश्चन, वीडियो अच्छा लगा तो जरूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। पढ़ाई करते रहो, मजे से पढ़ो और मेरी क्या हेल्प चाहिए नीचे कमेंट में टिकाते रहो। मैं आपके साथ रोज बना रहूंगा, रोज आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लाता रहूंगा। आपका प्यार ऐसे ही मुझ पे बना रहे। चलिए भैया, फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम।